नमस्कार दोस्तों, Puja Shakti चैनल में आप सभी मेरे भाइयों और बहनों का बहुत बहुत स्वागत है। आज जिस नए विषय पर हम चर्चा करेंगे वो है सुहागन महिलाओं के लिए करवा चौथ का जो व्रत होता है, इस दिन किस प्रकार अपने कुमकुम या अपनी जो सुहागदानी होती है जिसमें हम मांग भरने का सिंदूर रखते हैं, उसे किस प्रकार पति पत्नी के रिश्तों को बहुत ज़्यादा गहरा किया जा सकता है। साथ ही साथ क्योंकि सुहागन महिलाओं का त्यौहार करवा चौथ होता है और ये बहुत ही शुभ अवसर होता है, इस दिन आप धन के लिए भी कुछ उपाय कर सकते हैं। करवा चौथ के दिन सुहागन महिलाएं अपने पति की लंबी उम्र के लिए व्रत रखती हैं। पति की लंबी आयु के लिए, अखंड सौभाग्य की प्राप्ति के लिए इस दिन चंद्रमा की पूजा की जाती है। चंद्रमा के साथ साथ भगवान शिव, पार्वती जी तथा गणेश और कार्तिकेय का पूजन करना बहुत ही महत्वपूर्ण माना जाता है। लेकिन करवा चौथ के दिन अगर आप छोटे-छोटे उपाय भी कर लेते हैं, क्योंकि ये बहुत विशेष अवसर होता है जिस दिन हम हमारी सभी प्रकार की मनोकामनाओं की प्राप्ति कर सकते हैं। साथ ही साथ अगर पति पत्नी के रिश्ते जो ख़राब चल रहे हैं या आपको लगता है कि आपसी प्रेम ख़त्म हो गया है, तो उन्हें भी आप जो है पुनः बहुत ज़्यादा प्रेम पूर्वक बना सकते हैं। यदि पति पत्नी के बीच मतभेद होते हैं, आपसी प्रेम कम हो गया है, बहुत ज़्यादा लड़ाई झगड़े कर होते हैं, या आपको लगता है कि पति या पत्नी में से कोई एक भी जो है उसका ध्यान इस रिश्ते की तरफ नहीं है, तब आप क्या करेंगे, करवा चौथ के दिन आप 11 गोमती चक्र, आपकी सुहागदानी जिसमें आप सिंदूर रखती हैं, लाल रंग की डिबिया, जो सिंदूर की डिबिया होती है जो बहुत महत्वपूर्ण होती है सुहागन महिलाओं के लिए। सबसे पहले तो ये कहना चाहूँगी कि हर विवाहित महिला के पास सुहागदानी होना बहुत ज़रूरी होता है। इससे आपके जीवन में सदैव जो है सौभाग्य की प्राप्ति होती है। साथ ही साथ सिंदूरदानी में 11 गोमती चक्रों को आप जो है करवा चौथ की पूजा के समय आप अपने साथ में रखिए। आप इसे पूजा स्थल पर भी रख सकती हैं, आप इसे रुमाल में बांधकर अपनी साड़ी में भी रख सकती हैं, पल्लू में बांध सकती हैं। जब आपकी पूजा पाठ पूरी समाप्त हो जाए उसके बाद आप जो सिंदूरदानी है उसी से अपने पति से जो है सिंदूर भरवाइए। उसके बाद ये जो 11 गोमती चक्र हैं आप सुहागदानी में रख दीजिए। इसके बाद ये जो सुहागदानी है आप कहीं ऐसी जगह रख दीजिए जहाँ पर किसी की इस पर नज़र ना पड़े। आप कुछ ही समय में देखेंगी कि पति पत्नी का प्रेम जो है बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, या पति आपसे कोई बात छुपाता है या पत्नी कहीं लगता है आपको कि आपको मान सम्मान नहीं देते हैं, तो ये कार्य करने के बाद आप दोनों का प्रेम जो है बहुत बनने लगेगा और पति जो है आप पर बहुत ज़्यादा जो है आपकी तरफ ध्यान देने लगेंगे। ये बहुत छोटा सा उपाय है, पुराने ज़माने में लोग ये किया करते थे। ये कोई ऐसा नहीं है कि कोई बहुत बड़ा वशीकरण है, ये सिर्फ और सिर्फ पति पत्नी के रिश्तों को पूर्ण करने के लिए एक छोटा सा उपाय है जो कि बहुत लोग करते थे और इसका फ़ायदा भी उठाते थे। लेकिन ये जो कार्य है आपको इस बारे में किसी से भी चर्चा नहीं करनी है। आप ये अगर कार्य कर रही हैं तो ये कार्य जो है अपने आप तक ही सीमित रखिए।
इसके अलावा अगर आपको लगता है कि आपका जीवन साथी आपसे प्रेम नहीं करता है, सम्मान नहीं देता है या किसी और की तरफ आकर्षित हो रहा है, तो ऐसे समस्या के लिए आप एक पीपल का सूखा पत्ता ले लीजिए या भोजपत्र ले लीजिए। भोजपत्र क्योंकि बहुत लोगों को नहीं मिल पाता है, तो इस कार्य के लिए बिना दाग का पीपल का एक सूखा पत्ता लेकर आप जो है आपके पति का नाम जो है सिंदूर से लिखिए उस पर, और फिर इसे जो है एक थाली में रख कर जब आप पूजा वगैरह करेंगी उस समय पर तीन कपूर की, देसी कपूर की टिक्कियाँ लेकर जो है उसे जला दें और ईश्वर से प्रार्थना करें, माता रानी से प्रार्थना करें कि आपका जीवन साथी सदैव आपके साथ बना रहे तथा उनका जो नज़रिया है वो बदल जाए या वो आपकी ओर ध्यान देने लगे, लड़ाई झगड़े कम हो जाए, जो भी आपकी मनोकामना हो उस समय पर कहें। इस उपाय को करने के बाद प्रभु कृपा से आपकी सभी समस्याओं का समाधान होगा तथा पति आपकी ओर जो है ध्यान देने लगेंगे, आपको मान सम्मान देने लगेंगे। साथ ही साथ आपका जीवन साथी जो है आपकी सभी प्रकार की बातें जो हैं समझने लगेगा या आपकी ओर जो है उनका स्वभाव चेंज होने लगेगा। इसके अलावा अगर करवा चौथ के दिन आप जैसे जीवन साथी का प्रेम क्योंकि बढ़ाने के लिए हम करते हैं, सौभाग्य की प्राप्ति के लिए करते हैं, तो हमें जो है सदैव करवा चौथ वाले दिन शाम के समय जब हम चंद्रमा को अर्घ देते हैं उस समय पर जल में जो है हमें गुलाब की पांच पंखुड़ी जो होती है, लाल कलर का गुलाब हो तो बहुत ही शुभ रहेगा, ताज़े गुलाब की पंखुड़ियाँ उसमें डाल दीजिए। इससे शुक्रदेव प्रसन्न होते हैं, पति पत्नी का प्रेम जो है बहुत बढ़ने लगता है, दाम्पत्य जीवन जो है बहुत सुखदाई हो जाता है। अगर पति पत्नी का प्रेम ईश्वरी कृपा से बहुत अच्छा है तब भी आप ये उपाय करिए, क्योंकि ऐसा करने से आपके जीवन में जो प्रेम है वो और ज़्यादा बढ़ने लगता है और आपके आपसी रिश्ते जो हैं बहुत ही ज़्यादा सरलतापूर्वक चलने लगते हैं। करवा चौथ के दिन स्त्री को जो है पुष्प अपने श्रृंगार में अवश्य रूप से यूज़ करने चाहिए। लाल, पीले, सफ़ेद पुष्पों को ज़रूर अपने बालों में लगाना चाहिए। इस दिन विशेष तौर पर बालों में गजरा लगाने से भी पति पत्नी का प्रेम जो है बहुत बढ़ता है। जब भी श्रृंगार करें, क्योंकि ऐसा माना जाता है करवा चौथ का जो श्रृंगार होता है उसमें पुष्पों का वर्णन किया जाता है, तो पुराने ज़माने में लोग जो हैं पुष्पों का गजरा बनाकर अपने हाथों में पहनते थे, उसी के कानों में पहनते थे, क्योंकि आज का नया ज़माना है, इतनी फैसिलिटी नहीं हो पाती है, तो आप कम से कम जो है गजरे को ज़रूर अपने बालों में लगाएं और इस दिन बाल धोकर जो है सुगंधित जो शैम्पू होता है उसका यूज़ करें और बहुत सारा परफ्यूम भी लगाएं। ऐसा करने से शुक्रदेव आप पर प्रसन्न होंगे और इससे क्या होगा, आपके जीवन में प्रेम जो है और ज़्यादा बढ़ने लगेगा, साथ ही साथ आपको सौंदर्य की भी प्राप्ति होगी। इसके अलावा एक सवाल आया था कि पारिवारिक सुख और जैसे ससुराल में मान सम्मान बढ़ाने के लिए भी कोई उपाय बताएं, तो करवा चौथ का दिन जो होता है ये उपाय के लिए बहुत शुभ माना जाता है क्योंकि ये स्त्रियों का दिन होता है। विशेष तौर पर स्त्रियां इस दिन मन की कोई भी इच्छा अगर भगवान के सामने रखती हैं तो इच्छा ज़रूर पूर्ण होती है। विघ्नहर्ता गणेश जी की पूजा का विशेष महत्व होता है करवा चौथ वाले दिन। तो इस दिन विघ्नहर्ता को या गणेश जी को 21 गुड़ की गोलियां बनाकर उस पर दुर्वा के साथ जो है अर्पित करें। ये कार्य आप आपके घर पर भी कर सकती हैं, जहां पर पूजा कर रही हैं वहां पर भी कर सकती हैं। गुड़ जो सिंपल गुड़ होता है उसकी छोटी छोटी इक्कीस गोलियां बना लीजिए। साथ ही साथ दुर्वा का एक एक जो पत्ता होता है वो एक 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 इक्कीस प्रकार ये आपका पूरा एक वो बन जाएगा। ऐसा करने से सभी प्रकार की मनोकामनाओं की पूर्ति होती है, घर परिवार में प्रेम और सहयोग का वातावरण बनता है। साथ ही साथ अगर ये कोई स्त्री करती है तो वो अपने पति के व्यापार के लिए भी ये कार्य कर सकती है, अपने बच्चों की खुशहाली के लिए भी ये कार्य कर सकती है। अगर उसे लगता है उसका ससुराल में मान सम्मान कम होता है या पति उनका जो है इतना सम्मान नहीं करते हैं, तब ये कार्य ज़रूर करके देखिए, आपको बहुत ही जल्दी इसका रिजल्ट भी मिलेगा। साथ ही साथ आपको समाज में मान सम्मान भी मिलेगा, क्योंकि विघ्नहर्ता गणेश जी से इस दिन आप अपनी मन की कोई भी इच्छा मांगकर उसे पूर्ण कर सकते हैं। इस दिन विशेष तौर पर मन की इच्छा की पूर्ति के लिए या मन पसंद जीवन साथी के लिए कंवारी कन्या अगर व्रत रखती हैं तो आपकी मनोकामनाओं को पूर्ति करने के लिए भी गणेश जी को करवा चौथ वाले दिन गुड़ का प्रसाद जो है या भोग हमें ज़रूर लगाना चाहिए। आप गुड़ के गुड़ के लड्डू लगा सकते हैं भोग में, या अगर नहीं कर सकते तो सिंपल गुड़ की एक डली जो होती है वही आप उन्हें अर्पित करें। आपको मनपसंद जीवन साथी मिलेगा, आपका प्रेम जो है पूर्ण होगा, साथ ही साथ पति पत्नी के रिश्ते भी बहुत ज़्यादा इससे गहरे होते हैं। तो ये कार्य करवा चौथ वाले दिन हमें ज़रूर करना चाहिए। तो भाइयों और बहनों, मैं आशा करती हूँ आज का वीडियो आप सभी को बहुत पसंद आया होगा। आज अपनी वाणी को यहीं विराम देते हुए हम फिर मिलेंगे किसी नए विषय पर चर्चा करते हुए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद मुझे सुनने के लिए। धन्यवाद दोस्तों।